सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel radiation tech solution में। इस चैनल के माध्यम से आपको रेडिएशन टेक्नोलॉजी फील्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के lectures and important informative updates time to time मिलती रहेगी। सो स्टूडेंट्स, आज अपन बात करेंगे रेडिएशन टेक्नोलॉजी फील्ड से रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए एक शानदार Paramedical वैकेंसी के बारे में, जो कि ESIC की तरफ से रहने वाली है। इसमें और भी तरह की पोस्ट हैं, लेकिन यहाँ पर अपन बात करेंगे Junior Radiographer और Radiographer की वैकेंसी के बारे में। जैसे कि सभी स्टूडेंट्स को पता है कि ईएसआई की, ESIC की जो वैकेंसी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट्स के अंतर्गत आती है। और ये ऊपर जो आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये recruitment for Paramedical post in Rajasthan region का है। यानी कि ऐसे ही अपन अलग-अलग रीजन के बारे में किसी भी पोस्ट से रिलेटेड कोई भी स्टूडेंट्स है वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है। ऑल इंडिया वैकेंसी रहने वाली है। क्या इसकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है, क्या एज लिमिट है, तो इस तरीके से अपन इस पूरे नोटिफिकेशन को देखेंगे। तो अपन बात करेंगे सबसे पहले Junior Radiographer की क्या पोस्ट रहने वाली है। तो टोटल उनतीस पोस्ट रहने वाली है और ये Junior Radiographer की है Rajasthan रीजन के अंदर। इसी प्रकार से Radiographer की भी इसके अंदर टोटल चार पोस्ट है। अलग-अलग कैटेगरी वाइज आप इसमें देख सकते हैं कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए क्या पोस्ट है, एस सी एस टी के लिए क्या पोस्ट है, O B C E W S के लिए क्या पोस्ट है। तो इस प्रकार से आप इसको कंप्लीट जो ये Paramedical से रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट वैकेंसी आई है इसके बारे में अपन देख सकते हैं। तो इस वीडियो, इस वीडियो के माध्यम से अपन देखेंगे कि क्या इसकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है। देखो इसके अंदर और भी बहुत सारी वैकेंसीज है, जैसे ऑडियोमेट्री मीटर टेक्नीशियन के बारे में है, ECG technician, medical record assistant, इन सब की अलग-अलग क्वालिफिकेशन दे रखी है। तो जो भी स्टूडेंट्स है वो एलिजिबल है इस प्रकार की वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए, फॉर्म को अप्लाई करने के लिए वो फॉर्म को फिलअप कर सकता है। लेकिन इस चैनल के माध्यम से अपन सिर्फ बात करेंगे Radiographer और असिस्टेंट Radiographer की या फिर Junior Radiographer की। तो Junior Radiographer के लिए इसके अंदर जो एलिजिबिलिटी रखी गई है वो है twelfth pass with science stream with recognised board, और यानी कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए और कोई भी डिप्लोमा जैसे कि डीआरटी वगैरह है, ये जो रेडिएशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है वो डिप्लोमा होना चाहिए। ड्यूरेशन इसका दो साल का होना चाहिए और इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। और Radiographer के अंदर देखें तो इसके अंदर ट्वेल्थ पास के साथ में रेडियोग्राफी का दो साल का डिप्लोमा और साथ में एक साल का एक्सपीरियंस मांगा है किसी भी हॉस्पिटल और मेडिकल इंस्टीट्यूट के अंदर। तो ये डिफरेंस है दोनों ही पोस्ट के अंदर। Junior Radiographer के अंदर जो भी फ्रेशर स्टूडेंट्स है वो अप्लाई कर सकते हैं और Radiographer के अंदर एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। और अपन अपन बात करें जैसे कि सैलरी की, तो Junior Radiographer को जो सैलरी है वो रखी गई लेवल थ्री के अंदर, जिसका पे मैट्रिक्स है इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक। और Radiographer की जो वैकेंसी है तो उस पोस्ट के लिए रखा गया है लेवल फाइव, जिसकी सैलरी है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक, जो कि काफ़ी शानदार बोल सकते हैं इसका जो पे मैट्रिक्स है। इस प्रकार और भी काफ़ी इंफॉर्मेटिव जो ये पूरा pdf है, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो इसके अंदर अलग अलग क्राइटेरिया कैटेगरी वाइज अलग अलग एज रिलैक्सेशन दे रखा है। जैसे कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल है, ओ बी सी के लिए तीन साल है और ओवरऑल एज की बात करें तो पच्चीस साल तक इसका एज लिम-, एज, एज लिमिट बताया गया है। तो ये आप कंप्लीट इसका जो नोटिफिकेशन है वो देख सकते हैं। ये सिर्फ Rajasthan रीजन का है, ऐसे ही अपन आप किसी भी रीजन का ESIC की वैकेंसी के थ्रू देख सकते हैं। इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो जो एप्लीकेशन है वो तीस तारीख दस तक आप तीस दस तक दो हज़ार तेईस तक आप इसको फिलअप कर सकते हैं। और इसके जो फॉर्म की जो फीस है वो S C S T P W D वगैरह के लिए, इनके लिए जो एक्स सर्विसमैन के लिए ढाई सौ रुपये रखी गई है और अदर कैटेगरीज के लिए पाँच सौ रुपये। तो ये है एक इम्पोर्टेंट अपडेट। तो गाइज जो जिनके पास में रजिस्ट्रेशन है रेडिएशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड या रेडिएशन टेक्नीशियन का D R T, B R T या बी एस सी इन रेडिएशन, तो वो अप्लाई करें, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। और इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव जो वीडियो, वीडियोज हैं, जो कि जानकारियाँ हैं, वो आपको मिलती रहेगी। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए मेरे साथ Radiation Tech Solution में। Thank you.